Okay, so hello and welcome back guys to this new video about Jetpack Compose, and in today's video we are going to learn about how you can create this swipe to dismiss, I can say, widget in Jetpack Compose. ठीक है, तो ये वाला जो विजेट है ये काफ़ी सारी एप्लीकेशंस के ऊपर आप लोगों ने ऑलरेडी देख रखा होगा। से फॉर एग्जांपल आपका स्विगी हो गया या फिर कॉइन डी सी एक्स हो गया। तो यूजुअली इसमें क्या होता है कि आपका जो भी ये सर्कल होता है ना, इसको आपको स्वाइप करना होता है और स्वाइप करते करते आप इस साइड इसको ले जा सकते हो। मैक्सिमम यहीं तक जाएगा और मिनिमम इसको यहाँ तक आप ले जा सकते हो। तो इसमें क्या होता है कि जैसे आप इसको स्वाइप करके यहाँ तक लेके आओगे तो यूजुअली लाइक एप्लीकेशंस के अंदर ये होता है कि आप कुछ पेमेंट गेटवेज की तरफ ले जाते हो या फिर आपका जो ऑर्डर होता है वो प्लेस हो जाता है या फिर ऐसा ही कुछ, लाइक आप कुछ भी करवा सकते हो, depends upon the use case. Okay, so हम आज uh, इस वीडियो में यही सीखने वाले हैं कि हम इस विजेट को Jetpack Compose में कैसे बनाएंगे। So yes, let's just not waste much of your time and let's dive directly into the Android Studio. Okay, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं by building the UI of our you know the screen. तो यहाँ पे सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, एक बाहर parent as a box layout ले रहा हूँ, ठीक है। तो फिर मैं एक्सरसाइज कर दूंगा और उसके बाद मैं क्या करना चाहता हूँ कि कंटेंट अलाइनमेंट जो होगा वो मैं देना चाहता हूँ बॉटम सेंटर। बॉटम सेंटर मैं इसलिए देना चाहता हूँ यहाँ पे क्योंकि मेरा जो स्वाइप टू डिसमिस वाला कंपोनेंट है वो स्क्रीन के सबसे बॉटम में है। तो मैं यहाँ पे करूँगा एंटर और उसके बाद मैं यहाँ पे एज you can see कि मुझे अपना जो पेरेंट है वो यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करना चाहता हूँ कि मैं यहाँ पे एक बॉक्स लेना चाहता हूँ। अगेन बॉक्स जो होगा मेरा दो बॉक्स यहाँ पे आएगा, ठीक है। सबसे पहले तो एक होगा जो कि मेरा पूरा जो स्लाइडर है, ठीक है, मतलब मेरा जो पूरा बैकग्राउंड का जो ग्रे कलर वाला जो कंपोनेंट है वो रिप्रेजेंट करेगा। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सबसे पहले करूँगा पैडिंग। क्यों? क्योंकि मैं आजू बाजू से यानी कि लेफ्ट हैंड साइड से और राइट हैंड साइड से थोड़ी बहुत you know space वगैरह देना चाहता हूँ, तो इस वजह से मैं यहाँ पे इसको पैडिंग दे रहा हूँ। तो हॉरिजॉन्टल मैं इसको दूंगा से फॉर एग्जांपल सिक्सटी डी पी, यानी कि sixty D P left side से भी दूंगा और sixty D P right side से भी दूंगा। और उसके बाद मैं कहूँगा फिल मैक्स विड्थ, उसके साथ साथ मैं इसको कुछ हाइट भी देना चाहता हूँ, से फॉर एग्जांपल सिक्सटी डी पी, ठीक है। और साथ ही साथ मैं इसको एक क्लिप कर दूंगा। क्लिप का मतलब कि मैं उसको कट करना चाहता हूँ इन अ सर्कल शेप। तो उससे क्या होगा कि उसकी जो एजेस होंगी ना वो particularly like completely round shape के अंदर कट हो जाएंगी। उसके बाद मैं यहाँ पे देना चाहता हूँ इसको एक background colour and I am gonna say okay colour dot आजा colour dot say light grey. And as you can see कि मेरा जो कंपोनेंट है वो रेंडर हो चुका है यहाँ पे सबसे बॉटम में। uh, हमको थोड़ी सी बॉटम से भी पैडिंग देनी पड़ेगी। I am gonna say बॉटम से से फॉर एग्जांपल 40 डीपी, तो ये क्या होगा, थोड़ा सा ऊपर आ जाएगा। And yes as you can see ये थोड़ा सा ऊपर आ चुका है। ओके, तो इसके बाद मैं क्या करूँगा, बैकग्राउंड के बाद थोड़ा सा पैडिंग देना चाहूँगा इसको मैं। पैडिंग मतलब से फॉर एग्जांपल थ्री डी ये थ्री डी पी मैं क्यों दे रहा हूँ, ताकि इसके अंदर जो मेरा सर्कल आने वाला है ना वाइट कलर का, उसके बीच में और इसके बीच में थोड़ा सा you know gap रहे, तो वो थोड़ा सा देखने में अच्छा लगेगा, ठीक है। तो अब इस बॉक्स के अंदर मैं क्या करना चाहता हूँ, अपना जो दूसरा, ओके सॉरी, अपना जो दूसरा सर्कल वाला जो बॉक्स है ना उसको यहाँ पे रखना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक अगेन बॉक्स लूँगा और इसको मैं कहूँगा ओके भैया तेरे को दे background colour, background colour dot white, ठीक है। और एक चीज़ मैं यहाँ पे करना चाहता हूँ, से फॉर एग्जांपल एस्पेक्ट रेशियो 1 का दे दूंगा, ताकि क्या हो कि ये जो है एक सर्कल का you know size ले ले, one divide by one F. तो इससे क्या होगा, इसको सेम हाइट और विड्थ देने दे देगा ये, ठीक है। तो यानी जितना अवेलेबल विड्थ होगा मैक्सिमम वो ले लेगा और सेम उसको हाइट में भी दे देगा या फिर वाइस वर्सा, ठीक है। यहाँ पे भी मुझे क्लिप करना पड़ेगा जिससे कि इसको भी एक सर्कल शेप मिल जाए। आप क्लिप भी कर सकते हो या फिर बैकग्राउंड जो है इसके अंदर भी आप अलग से एक शेप जो है उसको पास कर सकते हो, ठीक है। तो मैं अभी के लिए इस तरह से क्लिप कर रहा हूँ, ठीक है। डिपेंड्स अपॉन योर चॉइस, आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि कुछ इस तरह का हमारा कंपोनेंट अभी के लिए दिख रहा है। इसके बाद मैं क्या करना चाहूँगा कि इसके अंदर एक कंटेंट अलाइनमेंट दे दूँगा और इस क्योंकि आ, मुझे इसके अंदर जो भी आइकन्स वगैरह है ना वो सब I can say मुझे you know centre में अलाइंड चाहिए। इसके बाद मैं क्या करूँगा, इमेज दूंगा। इमेज के अंदर आ, मैं दे सकता हूँ इमेज वेक्टर, because मैं यहाँ पे आइकन्स को यूज़ करना वाला करने वाला हूँ। अब I can say material three, as you can see icons, ठीक है, मटेरियल आइकन्स जो है उनको यूज़ करूँगा मैं। और उसके अंदर मैं कहूँगा फील्ड, और फील्ड के बाद I will say okay arrow drop down, and as you can see कि वो वो जो डाउन साइड एरो शो हो रहा है वो वाले यहाँ पे मुझे मिल चुका है। इनको मैं थोड़ा सा साइज़ वगैरह भी देना चाहूँगा। I will say twenty five D P as of for now. Let's see कैसे दिखते हैं। ओके, थोड़े थोड़े से ठीक ठाक ही दिख रहे हैं, ठीक है। अगर मैं कहूँ थर्टी, let's see thirty में कैसे दिखते हैं। एंड हाँ, थर्टी में थोड़े बहुत बेटर है। इसके बाद मैं साथ ही साथ इसको थोड़ा सा you know rotation वगैरह भी देना चाहता हूँ। So I am gonna say okay minus ninety F, जिससे कि ये ओके राइट साइड की तरफ मूव कर जाए, ठीक है। सेम मैं एक और कंपोनेंट यहाँ पे कॉपी कर लूँगा नीचे, ठीक है। और ऊपर वाला जो है उसको मैं थोड़ा सा I can say left की तरफ शिफ्ट कर दूंगा। सॉरी, ऑफसेट एक्स को जो है मैं कहूँगा okay I am gonna say minus of five D P, and I am gonna do the same for this one, but मैं इसको बोलूँगा कि भाई तू थोड़ा सा आगे चला जा, तू पीछे मत जा।
इससे क्या होगा, दोनों के बीच में थोड़ी सी स्पेसिंग आ जाएगी और ऑलमोस्ट वैसा एक जो आइकन आप लोगों को स्विगी वगैरह के अंदर देखने को मिलता है, वैसा सही एक आइकन यहाँ पे भी देखने को मिल जाएगा। सो yes yes, हमारा जो यूआई से रिलेटेड जो भी you know task वगैरह है वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। Now the logical part begins. तो इसके लिए सबसे पहले तो क्या चाहिए आप लोगों को, स्क्रीन uh, का विड्थ चाहिए। स्क्रीन का विड्थ हमको कैसे मिलेगा? We are gonna say local configuration dot current dot screen width dot D P. इससे क्या होगा कि हमारा जो भी करंट स्क्रीन का जो विड्थ है टोटल वो मिल जाएगा। ओके, उसके बाद हमको चाहिए अपना एक anchored state, okay, which I am gonna say remember anchored draggable state, ठीक है। इसके अंदर आपको कुछ कुछ चीज़ें पास करनी होती है, जैसे कि initial value I am gonna say as zero. उसके बाद आपको पास करना होता है एंकर्स, ठीक है। एंकर्स के अंदर आप पास करोगे draggable anchors, as you can see यहाँ पे। तो एंकर्स ड्रैगेबल जो होते हैं ना, उसके अंदर एक्चुअल में क्या होता है कि आप जितने भी पॉइंट्स उसको बताओगे ना, आपका जो भी एलिमेंट होगा वो उसी पर्टिकुलर पॉइंट्स पे जाके रुकेगा। हमारे यूज़ केस के अंदर हम इसको किस तरह से अचीव करना चाहते हैं कि यहाँ पे सिर्फ दो पॉइंट्स होंगे जहाँ पे वो रुकेगा, that is first one is this one, यानी कि अपना जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो, और जो दूसरा पॉइंट होगा that will be our end point, this is the end point, ठीक है, यानी कि कुछ यहाँ पे ऑलमोस्ट, यानी कि एट the and. तो हमको क्या करना पड़ेगा, हमको करना पड़ेगा कि भैया ज़ीरो, क्योंकि हमारी जो ओरिजिनल वैल्यू है वो यहाँ पे ज़ीरो होगी, ठीक है। तो ज़ीरो पे हम क्या करवाना चाहते हैं कि भैया ज़ीरो पे ज़ीरो एफ, यानी कि पहला जो पॉइंट है वो ले लो, ठीक है। उसके बाद जो दूसरा पॉइंट होगा वहाँ पे क्या करो, तो उसके लिए हमें चाहिए होगा डेंसिटी, क्योंकि हमको ये डीपी में है, डीपी में से हमको उसको फ्लोट में कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो दूसरा वाला पैरामीटर है वो फ्लोट में लेता है। तो we are gonna say density, density हमको मिलेगी लोकल डेंसिटी डॉट करंट करके, और मैं यहाँ पे कहूँगा विथ डेंसिटी, और यहाँ पे कुछ कुछ फॉर्मूलाज वगैरह हमको बिल्ड करने पड़ेंगे, यानी कि स्क्रीन विड्थ माइनस मुझे करना पड़ेगा कितना, ये जो स्पेस यहाँ पे आपको दिख रहा दिखने को मिल रहा है that is padding, जो हमने दिया था हॉरिजॉन्टल पैडिंग, तो इस साइड से हमने 60 दिया था, यहाँ से भी 60 होगा। So first of all minus करना पड़ेगा हमको 120 डीपी, ठीक है। उसके बाद अगेन हमको माइनस करना पड़ेगा और जितना भी हमने यहाँ से पैडिंग दिया होगा ना, ये वाला पैडिंग, वो वाला आ, हमको उसको यहाँ से भी ऐड करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये जब इस साइड आएगा तो यहाँ से भी थोड़ी बहुत स्पेसिंग लीव करेगा। तो मान लो हमने यहाँ पे थ्री डी पी दिया था तो यहाँ से भी थ्री डी पी उसका स्पेस लीव होगा, तो मतलब three plus three that is equals to six D P. और साथ ही साथ एक और हमको साइज जो है उसको माइनस करना पड़ेगा, that is this one, okay, that is the size of this you know the circle. तो ये कितना होगा हमारा, ये होगा हमारा sixty minus three minus three, minus three minus three क्यों करा, क्योंकि यहाँ पे ना ऊपर से और नीचे से भी हमने क्या करा था, थ्री जो था उसको ऑलरेडी माइनस कर दिया था, ठीक है। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे कहेंगे fifty four dot D P, ठीक है। इसको आप ऑलमोस्ट इस तरह से भी लिख सकते हो, that is sixty dot D P overall, ठीक है। मैं बस अंडरस्टैंडिंग के लिए आप लोगों को ये चीज़ बता रहा था। इसको क्या करना पड़ेगा, ऑप्ट इन करना पड़ेगा, एक्सपेरिमेंटल है इसलिए। इसके बाद इसके अंदर आप और भी पैरामीटर्स वगैरह आप सब पास कर सकते हो, जो हम करेंगे अभी। पोजिशनल थ्रेशोल्ड, ठीक है, वो क्या होता है, okay I am gonna say distance, और ये होगा ऑफ टाइप फ्लोट। इससे क्या होगा कि आप स्पेसिफाई कर पाओगे कि कहाँ तक आपको ड्रैग करना पड़ेगा उसको, ठीक है, जिससे कि वो नेक्स्ट पोजीशन के ऊपर जा पाए। सी फॉर एग्जांपल अगर मैं इसको यहाँ पे बीच में ला के छोड़ दूंगा, ठीक है, तो उसको पता कैसे चलेगा कि मुझे कंप्लीट करना है इसको, ठीक है, यानी कि मुझे सेकेंड पॉइंट या कह लो पोजीशन के ऊपर जाना है या फिर वापस अपनी फर्स्ट पोजीशन के ऊपर आ जाना है। तो आपने बहुत सारी जगहों पे डिफ़ॉल्ट ऐसा देखा होगा, that is distance multiplied by zero point five F, ठीक है। इससे क्या होता है कि जब तक ये आधे डिस्टेंस को कवर नहीं कर लेता है तब तक वो नेक्स्ट पोजीशन के ऊपर नहीं जा सकता है। तो हम यहाँ पे इसको रखने वाले हैं एट, यानी कि इसको टोटल डिस्टेंस का एटी परसेंट मिनिमम कवर करना पड़ेगा, so that it can go to the next I can say element और something, okay, next position और something, it can jump to the next position, okay. तो इसके बाद हम पास कर सकते हैं, कंट्रोल पी करेंगे, वेलोसिटी थ्रेशोल्ड, इसके अंदर मैं दूंगा अपना say for example hundred dot D P dot two pixel, okay, two pixel करने के लिए मुझे इसको रैप करना पड़ेगा inside with density, okay done. इसके बाद मुझे पास करना पड़ेगा एनिमेशन स्पेक, एनिमेशन स्पेक में मैं पास करूँगा स्प्रिंग, जो डिफ़ॉल्ट सब है वही वाला, ओके। और भी मैं चीज़ें पास कर सकता हूँ जैसे कंफर्म वैल्यू चेंज, वो मुझे अभी के लिए नहीं चाहिए तो वो मैं नहीं कर रहा हूँ। इसको क्या, ये क्या बोल रहा है भाई, एंकर्ड स्टेट, वही ओके, नाम में थोड़ा सा मिस्टेक है, एंकर्ड स्टेट, ठीक है। अभी ये जो एंकर्ड स्टेट है इसको मुझे पास करना पड़ेगा टू this circle, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सर्कल के अंदर इसको पास कर दूंगा, एंकर ड्रैगेबल स्टेट, स्टेट को पास करेंगे। और यहाँ पे एक चीज़ कंपलसरी है, that is orientation. Orientation यानी कि आप उसको किस डायरेक्शन के अंदर ड्रैग करवाना चाहते हो। अपने केस के अंदर हम इसको हॉरिजॉन्टली ड्रैग करवाना चाहते हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पे लिखूंगा हॉरिजॉन्टल, ठीक है, यानी ओरिएंटेशन डॉट हॉरिजॉन्टल। तो अब एंकर ड्रैगेबल तो लग चुका है, तो अब क्या करना पड़ेगा, हमको इसका ऑफसेट जो है ना वो भी चेंज करवाना पड़ेगा according to this anchor draggable, ठीक है। तो इसलिए मैं यहाँ पे इसको लिखूंगा ऑफसेट एक्स के ऊपर मुझे चाहिए, सॉरी ये मुझे करना होगा कुछ इस तरह से, ये वाला नहीं यूज़ करना है, लैम्बडा वाला यूज़ करना है। इसके अंदर मैं पास करूँगा इंटीजर ऑफसेट और इसके अंदर मैं एक्स में पास करूँगा अपना एंकर्ड Draggable state dot require offset का जो भी वैल्यू होगा उसको राउंड ऑफ कर दूंगा टू इंटीजर, और साथ ही साथ मैं वाई भी पास करूँगा। वाई के अंदर कुछ कर नहीं रहे तो वहाँ पे मैं ज़ीरो पास कर देता हूँ अभी के लिए। सो हाँ यार, बस इतना ही मुझे करना था। And yes we are good to go and let's just test कि अपना जो भी uh, ये swipe to you know dismiss कह लो या कुछ भी कह लो, विजेट काम करता है कि नहीं। So okay, as you can see कि मेरा जो ये चीज़ है वो काम कर रही है, तो बहुत ही you know smooth एक ट्रांजिशन भी देखने को मिल रहा है। मैंने एज you can see कि यहाँ पे एटी परसेंट का जो डिस्टेंस है वो रखा हुआ है। इससे क्या हो रहा है कि जब तक मैं इसको एटी परसेंट तक कवर नहीं कर लूँगा ना, तब तक वो सेकंड पोजीशन के ऊपर नहीं जाएगा। ये इसकी फर्स्ट पोजीशन है ये वाली, और ये वाली जो है ये इसकी सेकंड पोजीशन है, ठीक है। तो ये तब तक सेकंड पोजीशन के ऊपर नहीं जाएगा जब तक इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है ना वो पहले से 80 परसेंट तक कवर नहीं कर लेता, यानी कि यहाँ तक अप्रॉक्सीमेटली, ठीक है। तो as you can see eighty percent cover कर लिया तो वो सेकंड पे चला गया। एक और चीज़ शायद आप लोगों को समझ में नहीं आई होगी, that is what is this. तो हमने क्या करा कि भैया इसको ना दो अलग अलग you know positions दिखाई। ज़ीरो मतलब कि इसकी जो इनिशियल वैल्यू होगी वो, तो यानी कि ये वाली, इसके ऊपर इसका जो वैल्यू होगा ना फ्लोट में वो क्या होगा, ज़ीरो एफ, यानी कि ये ऑफसेट जो होगा इसका वो ज़ीरो एफ की तरह होगा, ठीक है। यानी कि डीपी में से हमको उसको एफ में कन्वर्ट करना है, यानी फ्लोट में कन्वर्ट करना है। उसके बाद जो उसकी सेकेंड पोजीशन होगी वो होगी उसकी वन, ठीक है। तो यानी ये वाली पोजीशन, और यहाँ पे इसका जो ऑफसेट का वैल्यू होगा वो क्या होगा वो हमको स्पेसिफाई करना है। तो सबसे पहले हमने डीपी में उसके जो भी वैल्यूज़ थे उसको गेट करा और उसको फिर टू पिक्सल करेंगे तो ये क्या करेगा हमको फ्लोट जो है उसका वो रिटर्न कर देगा, यानी कि डीपी में से उसको फ्लोट में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। इसका जो कैलकुलेशन है ये किस तरह से करना, स्क्रीन विड्थ जो था हमारा, मतलब कि यहाँ से लेकर यहाँ तक का पूरा स्क्रीन विड्थ कहा जाता है। उसके बाद minus one twenty D P, ठीक है। Minus one twenty D P हमने यहाँ पे क्यों करा, क्योंकि यहाँ से और यहाँ से हमने इसको पैडिंग दिया था, यानी हॉरिजॉन्टल पैडिंग दिया था sixty D P, sixty D P का, ओके। और उसके बाद हमको यहाँ पे सिक्सटी डी पी पे माइनस करना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि इसका जो साइज़ होगा वो कुछ सिक्सटी डी पी के अराउंड होगा। एक चीज़ याद रखना, ये जो पॉइंट्स हमने यहाँ पे दिया है ना, that is zero F, और ये जो हमने जो पॉइंट दिया हुआ है वो वो कौन सा पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है, यानी इसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो वाला पॉइंट है, और ये जो है ये वाला वो हमारा ये वाला पॉइंट है, ठीक है। यानी कि वो जो हमारा सर्कल है ना उसका स्टार्टिंग पॉइंट है, इस तरह से आप समझना, ठीक है। तो I hope आप सभी लोगों को यहाँ तक सब चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। अब आपको इसकी चेंज के ऊपर कुछ चीज़ें करवानी होगी तो वो कैसे करवाओगे भैया, वो देखते हैं। तो what you just need to do is just simply go for a launched effect. इसके अंदर आप पास कर सकते हो anchored state dot current value, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि जो भी आपकी करंट वैल्यू होगी ना, से फॉर एग्जांपल आप जीरो पोजीशन पे हो तो ये ज़ीरो प्रिंट करेगा, या फिर आप कह सकते हो आप अगर फर्स्ट पोजीशन के ऊपर हो तो ये फर्स्ट पोजीशन रिटर्न करेगा। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक से फॉर एग्जांपल मैं एक स्टेट ले लेता हूँ, I will say show Slide completed, I can say slide completed text by remember mutable map of नहीं भाई, mutable state of false. By default इसकी वैल्यू होगी फॉल्स। दो बार इंपोर्ट करना पड़ेगा because we are using var. तो अभी हम क्या करेंगे कि हम कहेंगे भैया if anchored state dot current value equals equals to equals to zero, यानी अगर उसकी वैल्यू ज़ीरो है, ठीक है, तो हमको जो टेक्स्ट है उसको नहीं दिखाना है, एल्स हमको उसको दिखाना है। तो ये कुछ सजेशंस वगैरह देगा मुझे, उन सबको मैं ले लूँगा, ठीक है। वो बस इस कोड को छोटा करने के लिए होते हैं, ठीक है। तो एज यू कैन सी ये सारी चीज़ें मेरी आ चुकी है। Now what I need to do is I need to go for a text. तो इस बॉक्स के अंदर मैं एक टेक्स्ट ले लूँगा और इसको कहूँगा कि भैया if show slide completed text, यहाँ पे I guess मैंने कुछ लॉजिक में लोचा करा था, इस करंट वैल्यू नहीं, लॉजिक सही है, चलो सही है। uh, मैं कहूँगा कि अगर ये जो मेरा जो भी वेरिएबल है वो अगर ट्रू है तो आपको क्या करना है, एक टेक्स्ट शो कर देना है। Okay, I am gonna say text, आजा भाई, हाँ, I am gonna say slide completed. And uh, also what I'm gonna do is I'm gonna align this one, यानी इंडिविजुअल लेवल पे मैं, यानी कि एक चाइल्ड लेवल पे मैं इसको अलग से अलाइनमेंट देना चाहता हूँ। I am gonna say align it to center of the screen. तो इससे क्या होगा कि वो सेंटर के ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो आप बस इतना करो और everything is good, you know fine. Let's just swipe it. यहाँ पे आ गया, मैंने इसको जैसे ही लीव करा and as you can see कि मेरा जो टेक्स्ट है वो विजिबल हो चुका है। जैसे ही मैं इसको वापस लेके आऊँगा वो हाइड हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप आप सभी लोगों को ये जो चीज़ है ये समझ में आ चुकी होगी। यहाँ पे आप कुछ भी कर सकते हो, आप यहाँ पे कंडीशन लगा सकते हो कि जब भी जो anchor track you know state जो है उसका करंट वैल्यू जो है वो अगर मान लो यहाँ इस पोजीशन का जो वैल्यू है उसके बराबर है, यानी कि वन के बराबर है, तो आप उसको या तो नेविगेट करवा सकते हो या फिर अपना जो भी नेटवर्क कॉल होगा वो करवा सकते हो या फिर पेमेंट गेटवे के ऊपर रीडायरेक्ट करवा सकते हो, और भी बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हो। इसकी डिज़ाइन के अंदर आप चेंजेस कर सकते हो, you can be creative you know anyhow you like it. So yes, आप लोगों को ये वाला विजेट कैसा लगता है और आप इसको कहाँ कहाँ पे यूज़ करने का सोच रहे हो वो मुझे कमेंट्स के अंदर ज़रूर से बताना। If you guys have any kinds of doubts then don't hesitate, just leave it in the comment sections. Okay, and uh, yes, subscribe for more such uh, videos about Jetpack Compose. हमारी Jetpack Compose की ट्यूटोरियल जो सीरीज़ है वो भी अभी हम स्टार्ट कर चुके हैं, उसके ऊपर रेगुलर वीडियोस जो है वो हम अपलोड कर रहे हैं। So yes, if you want to learn new things about Jetpack Compose तो वो सीरीज़ भी आप चेकआउट कर सकते हो। So yes, if you haven't subscribe then kindly subscribe. If you like this video hit that like button and uh, I'll see you guys in the next video. Uh, till then, take care, bye bye, keep coding.